नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि वोमिनोरम टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है वोमिनोरम टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और वोमिनोरम टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सक और यह भी डिसकस करेंगे कि वोमिनोरम टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में वोमिनोरम टेबलेट को लेना रेकमें देड नहीं होता है। पारीपन लगना आदी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी वोमिनोरम टेबलेट का उप्योग किया जाता है। वोमिनोरम टेबलेट को खाली पेत या खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना रेकमें देड होता है। तोरसे लेकर 18 वर्ष के बच्चों को डूक्टर वोमिनोरम 5 एमजी टेबलेट को दिन में 3 बार और 18 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्ग्तियों को डूक्टर वोमिनोरम 10 और दूद के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर वो मिनोरम 10 एमजी टेबलेट को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको वो मिनोरम टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना वो मिनोरम टेबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की वो मिनोरम की वजर से कुछ सामानने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे शरीर में ठकान होना नींद अधिक आना और घबराहट की समस्या हो सकती है अब हम डिसकस करेंगे कि वोमी नोरम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में वोमी नो लिवर की समस्याउं से भीडितृ व्यक्तियों में वोमी नोरम टैबलेट की खुराग घटानी पर सकती है अगर किसी व्यक्ति को वह मी नोरम टैबलेट या इसके किसी भी इंगरीन्ट जैसे मेटोप्लॉप्रमइड आदी से एलरजी है तो ऐसे व्यक्तियों को वो मिनोरम टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं वो मिनोरम टैबलेट को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं के लिए वो मिनोरम टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर वो मिनोरम टैबलेट को लेने की सलाह तभी देते हैं जब वो मिनोरम टैबलेट का देना बहुत ही ज़रूरी हो इसलिए प्रेगनेंट महिलाओ और स्तनपान करा रही महिलाओं को वो मिनोरम टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वो मिनोरम टेबलेट को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर आपका वो मिनोरम टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं